हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों का डिमांड था चैप्टर सेवन स्टार्ट कीजिए सर, तो चैप्टर सेवन स्टार्ट हो चुका है। चैप्टर सेवन का नाम दोस्तों साम्यावस्था है और साम्यावस्था ही आज हम चर्चा करने वाले हैं कि साम्यावस्था है क्या, ये कितने प्रकार से होती है। दरअसल दोस्तों साम्यावस्था को समझना थोड़ा सा कठिन है, लेकिन यदि आपके शाब्दिक अर्थ में समझेंगे ना अपने, तो दोस्तों बहुत आसानी से समझ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो दोस्तों देखते हैं साम्यावस्था। लेकिन दोस्तों यदि अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। दोस्तों नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों साम्यावस्था की पहले परिभाषा ही समझते हैं। दोस्तों साम्यावस्था एक ऐसी स्थिति है जिसमें अभिकारकों व क्रियाफलों के सांद्रण समय के साथ परिवर्तित नहीं होते, अर्थात सांद्रण स्थित हो जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, इससे आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होगा है क्या चीज। सांद्रण का दोस्तों मतलब होता है, जैसे मान लीजिए पदार्थ है, उसके विलेय पदार्थों के मान अपरिवर्तित हो जाए। पहले सांद्रता है क्या चीज, कोई आपके पास विलायक है, उसमें विलेय पदार्थ की मात्रा है, जितनी अधिक विलेय पदार्थ की मात्रा है उसकी सांद्रता अधिक होगी। तो दोस्तों ये सांद्रण या सांद्र वही कहलाता है जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक होती है। अब इसकी सांद्र अपरिवर्तित हो और इसके साथ साथ दोस्तों दाब और घनत्व है, रंग है, ये सभी के सभी स्थिर हो जाएं और अभिकारक व क्रियाफल में क्या है, अभिक्रिया चलता रहे, तो इस स्थिति को कहते हैं दोस्तों साम्यावस्था। फिर भी अभी समझ में नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों एक फार्मूला लिख रहा हूं, अग्र अभिक्रिया की दर, अग्र अभिक्रिया की दर, ठीक है, बराबर हो जाए दोस्तों पश्च अभिक्रिया की दर या प्रतीप अभिक्रिया की दर। समझिएगा दोस्तों, समझ में आएगा नहीं तो क्यों दोस्तों, आपके सिलेबस में आपके लिए है और हमारा कर्तव्य है आपको समझाना, चाहे जितना मेहनत लगे दोस्तों हम समझाएंगे। अग्र अभिक्रिया की दर, जैसे दोस्तों आपके पास पानी है, ये बदल रहा है वाष्प में और वाष्प बदल रहा दोस्तों पानी में, तो इसकी प्रोसेस चाहे हम बाहर से परिवर्तित करें या नहीं, सांद्रण, सांद्रण स्थिर हो जाए, ताप दाब सब स्थिर है, ठीक है ना, ताप दाब सब स्थिर है, लेकिन उस स्थिर ताप दाब पर पानी बाष्प में बदल रहा है और बाष्प पानी में बदल रहा है, दोनों की रिवर्सिबल प्रोसेस चालू है। मतलब दोस्तों अग्र अभिक्रिया की भी दर और प्रतीप अभिक्रिया की भी दर, मतलब अभिकारक जो हैं उत्पाद में बदल रहे हैं। अभिकारक दोस्तों उत्पाद में बदल रहे हैं और दोस्तों उत्पाद अभिकारक में बदल रहे हैं और इनकी प्रक्रियाएँ चलती जा रही है, इनकी प्रक्रिया रुक नहीं रही है। तो दोस्तों ऐसी अवस्था को हम साम्य अवस्था कहते हैं। मतलब दोनों अभिक्रिया, अग्र अवक्रिया और प्रतीप अवक्रिया, मतलब आगे का और पीछे का, दोनों प्रोसेस दोस्तों साथ साथ चल रहे हैं, तब इस कंडीशन को हम कहते हैं दोस्तों क्या, साम्यावस्था कहते हैं। क्लियर दोस्तों? अब तो समझ में आ गया होगा यार कि जैसे कोई भी अभिक्रिया है, यदि उसके सांद्रण, ताप, दाब आदि की प्रकृति क्या हो दोस्तों, स्थिर हो जाए, परिवर्तित ना हो, है ना, तब उस स्थिति को हम कहते हैं दोस्तों क्या कहते हैं, साम्यावस्था। अब आगे समझना दोस्तों, जो भौतिक परिवर्तन में साम्य होता है, समझिएगा, भौतिक परिवर्तन में साम्य तीन प्रकार से होता है। भौतिक परिवर्तनों में साम्यावस्था तीन स्थिति में होता है। साम्य तीन स्थिति कौन कौन से दोस्तों समझना है। पहला स्थिति दोस्तों ठोस और द्रव के बीच, मतलब दोस्तों ठोस किसमें बदल रहा है, द्रव में बदल रहा है, और द्रव किसमें बदल रहा है, ठोस में बदल रहा है। क्लियर दोस्तों? जिसको बोलते हैं पिघलना, पिघलना है ना, बर्फ का पिघलना। ठीक है दोस्तों, अगला स्टेप द्रव किसमें बदल रहा है, बाष्प में, और बाष्प का साम्यावस्था द्रव के साथ है, तो ये कहलाया दोस्तों वाष्पीकरण। क्लियर दोस्तों? तीसरा दोस्तों ठोस है आपका, ठोस किसमें बदल रहा है दोस्तों, सीधे गैस में बदल रहा है, और ये दोनों रिवर्सिबल प्रोसेस हैं, इसलिए दोस्तों इसको उत्क्रमणीय प्रोसेस भी कह सकते हैं, और यह प्रक्रिया दोस्तों कहलाती है ऊर्ध्वपातन। तो ये तीन प्रकार के मतलब भौतिक परिवर्तन में साम्य होते हैं, तो इनको भी जानना जरूरी है। ठीक है, अब दोस्तों एक चीज है कि क्या पेपर में ये क्वेश्चन आता है? तो दोस्तों पेपर में ये क्वेश्चन नहीं आता है, मैं आपको सीधा बता रहा हूं, पेपर में क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन आपको समझना तो जरूरी है यार, क्योंकि आपके सिलेबस में है तो इनको समझना बहुत जरूरी है। अब दोस्तों समझिएगा, जैसे कोई पदार्थ ठोस से द्रव में बदल रहा है तो उसकी प्रक्रिया को पिघलना कहते हैं, और दोस्तों जो ताप लगता है उसे दोस्तों क्या कहलाते हैं, गलनांक कहते हैं, और उसके एक और प्रक्रिया को दोस्तों गलन भी कहते हैं। अब इनकी परिभाषाएँ भी मुझे बताना आवश्यक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपके सिलेबस में जो भी मैं टॉपिक कवर कराता हूं तो आपको पता होगा दोस्तों कि जो भी शब्द आते हैं उनको मैं विधिवत परिभाषा समझाता हूं, ताकि आप लोगों को उस शब्द का अर्थ हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाए। और दोस्तों आप कभी भी chemistry पढ़ रहे हो तो सबसे शाब्दिक अर्थ ही समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि chemistry की भाषा समझना जरूरी है दोस्तों। लिखने की तो तरीका अपने आप खुद आ जाता है यदि आपके पास chemistry की भाषाएं हैं। अब गलनांक और गलन है क्या, तो समझिए।
दोस्तों, किसी ठोस को जब हमको द्रव में बदलना होता है, किसी ठोस को जैसे हम यदि बात करें बर्फ़ को किसमें बदलना दोस्तों? पानी में बदलना है, द्रवित अवस्था में बदलना है तो इस ठोस को दोस्तों ऊष्मा दी जाती है। तो एक निश्चित ऊष्मा होती है जिसके उपस्थिति पर यह जो ठोस अवस्था है, द्रव अवस्था में बदल जाता है। एक निश्चित ताप या एक निश्चित ऊष्मा दोस्तों, जिस ताप पर या जिस ऊष्मा पर ठोस अवस्था द्रवित अवस्था में बदल जाता है दोस्तों तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है दोस्तों? तो वो तो गलन कहलाती है, लेकिन वह ताप जिस ताप पर वो बदल रहा है, वह ताप उसका गलनांक कहलाता है। एक और परिभाषा दोस्तों समझ सकते हैं कि एक वायुमंडलीय ताप पर वह ताप, एक वायुमंडलीय ताप पर वह ताप जिस ताप पर ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है दोस्तों, तो उसे हम कहते हैं गलनांक। क्लियर दोस्तों, गलनांक समझ गए। और यह प्रक्रिया दोस्तों कहलाती है, क्या कहलाती है? गलन कहलाती है। ठीक है, अब दोस्तों इसी से हम यदि बात करें द्रव को ठोस में बदलना है तो जमाना है, यानी बर्फ में बदलना है, तो उसको कहते हैं दोस्तों हिमांक। ठीक है दोस्तों, हिमांक जिसको बोलते हैं दोस्तों फ्रीजिंग पॉइंट। अब इसका सेम अपोजिट है दोस्तों कि एक वायुमंडलीय दाब पर, एक वायुमंडलीय दाब पर वह ताप जिस ताप पर द्रव किसमें, ठोस में परिवर्तित हो जाए या ठोस अवस्था में साम्यावस्था उपस्थित हो जाए, तो दोस्तों उसे हम कहते हैं हिमांक कहते हैं। हिमांक, हिमांक का मतलब होता है दोस्तों द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदलना। क्लियर दोस्तों, तो ये चीजें आपको जरूरी है जानना। ठीक है, अब दोस्तों ये ऊर्ध्वपातन की क्रिया क्या है और बाष्पीकरण की क्रिया क्या है, तो बाष्पीकरण भी समझें, बाष्पीकरण भी समझें दोस्तों। बाष्पीकरण है, बाष्पीकरण मतलब बाष्प में बदलना। किसी द्रव का, किसी द्रव का किसी ताप पर, किसी द्रव का किसी ताप पर बाष्प में बदलने की प्रक्रिया दोस्तों बाष्पीकरण कहलाती है। किसी द्रव का किसी ताप पर वाष्प की अवस्था में बदलना दोस्तों वाष्पीकरण कहलाता है। बस सिंपल तरीका, सिंपल परिभाषा, ही सिर्फ शब्द का अर्थ समझना जरूरी, ना कि आपके पेपर में आने वाले। छोटे छोटे क्वेश्चन पेपर में नहीं आते दोस्तों, और एक एक नंबर ऑब्जेक्टिव आएँगे, तो इसीलिए तो मैं बता रहा हूं। मान लो यहाँ से ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन आ भी गया तो परिभाषा की चुटकी में आप बता सकते हैं। यदि आप पूरे वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, गारंटेड कहता हूं आपको chemistry बहुत ईजी लगेगा, लेकिन यदि आप एक वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेट रूप से आपको टफ लगेगा, इसलिए आपको पूरा देखना है ना। तो दोस्तों चैनल में जाइए और प्लेलिस्ट खोलिए, पूरा वीडियो देख लीजिए, चैप्टर वन से बिल्कुल इंपॉर्टेंट सारे फैक्ट्स मैंने कवर कराया है। तो ठीक है दोस्तों, वाष्पीकरण समझ गए। अब यदि मैं बात करूँ ऊर्ध्वपातन की, ऊर्ध्वपातन क्या है, तो दोस्तों जैसे आपने कपूर को लिया और कपूर को खुला छोड़ दिया, तो कुछ समय बाद देखेंगे दोस्तों कपूर गायब।
एक दो दिन तक यदि छोटा सा कपूर है दोस्तों, दो दिन बाद वो थाली से गायब हो जाता है। दोस्तों होता क्या है, तो कपूर जो होता है दोस्तों सीधे ठोस से किसमें बदल जाता है, गैस में बदल जाता है। तो वह प्रक्रिया दोस्तों जिस प्रक्रिया में ठोस बिना द्रव में बदले सीधे गैस में बदल जाए मेरे भाइयों, वह कहलाता है क्या, ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया। ऐसी प्रक्रिया दोस्तों जिसमें ठोस जो होता है क्या दोस्तों, ठोस बिना गैस में बदले सीधे द्रव में बदल जाता है दोस्तों, ये कहलाता है क्या दोस्तों, कहलाता है ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया। ये चीज समझ गए दोस्तों। अब दोस्तों मैं बात करूँ उत्क्रमणीय साम्य क्या कहलाता है। जो जो चीजें दोस्तों शब्द आती जाती है उसको मैं कवर करा रहा हूँ, क्योंकि ये शब्द आपको मिलने वाले हैं बुक्स में। उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय साम्य बताना है आपको। उत्क्रमणीय साम्य क्या है दोस्तों, तो ऐसी अभिक्रिया दोस्तों जो जो केवल एक ही दिशा में चलती है, ऐसी अभिक्रिया जो केवल एक ही दिशा में चलती है और लगभग समाप्त होने की ओर बढ़ती है, उन्हें दोस्तों हम अनुत्क्रमणीय कहते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसी अभिक्रियाएँ जो अग्र प्रति दोनों दिशाओं में चलती हैं उन्हें उत्क्रमणीय साम्य कहते हैं। ये तो चीजें समझ गए दोस्तों। उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय क्या कहलाता है, जो दोनों दिशाओं में चले, समझ रहे हैं, जो दोनों दिशाओं में। जैसे दोस्तों मैंने जो अभी बताया भौतिक परिवर्तनों में जो साम्य बताया, तो ये दोनों दिशाओं के हैं दोस्तों। लेकिन जो केवल एक ही दिशा में चले, जो एक ही दिशा में चले दोस्तों, उसे अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। लेकिन दोस्तों साम्यावस्था केवल उत्क्रमणीय में ही सबसे ज्यादा प्रदर्शित करता है। समझ रहे हैं ना बात को दोस्तों। तो उत्क्रमणीय साम्य किसे कहती हैं, साम्य अभिक्रिया किसे कहती हैं, वे अभिक्रिया जो अग्र और प्रतीप दोनों दिशाओं में चलती हैं दोस्तों उत्क्रमणीय साम्य कहलाती हैं। लेकिन दोस्तों अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया क्या कहलाती है ये तो पता है कि वह अभिक्रिया जो केवल एक ही दिशा में चलती है उसे अनुत्क्रमणीय कहती हैं। लेकिन साम्यावस्था दोस्तों उत्क्रमणीय में ही संभव होता है, क्योंकि दोस्तों इसमें रिवर्सिबल मतलब दोस्तों प्रोडक्ट से रिएक्टेंट से प्रोडक्ट और प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बनना आसान होता है और दोनों में साम्य स्थापित होता है। दोस्तों ऐसी अभिक्रिया हम कहते हैं उत्क्रमणीय साम्य अभिक्रिया। क्लियर दोस्तों। अब दोस्तों एक चीज और याद रखिएगा, कोई भी साम्य होता है दोस्तों, जैसे गैस और द्रव की साम्य होता है, अधिकांशतः दोस्तों ये बंद पात्र में ही संभव होते हैं, ताकि दोस्तों दोनों क्रियाएँ साथ साथ चलती रहे। क्लियर दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों कुछ सामान्य जानकारी। दोस्तों अगले वीडियो में आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आऊँगा जो हेनरी का नियम रहेगा दोस्तों। ट्वेल्थ क्लास में भी मैंने पढ़ाया है, लेकिन इस इलेवंथ क्लास में दोस्तों जो चैप्टर में सिलेबस में क्रम से वीडियो आ रहे हैं, इसके लिए मैं हेनरी का नियम और प्रयोग लेकर आऊँगा। तो दोस्तों अगले वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इंपॉर्टेंट और काफी महत्वपूर्ण रहेगा, आपके पेपर में आने वाला रहेगा दोस्तों, इसलिए आप उसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर चलते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करके जाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।